हेलो स्टूडेंट, आज हम नाइन्थ क्लास अर्थशास्त्र के संसाधन के रूप में लोग के तीसरे भाग में अभी तक हमने अभी तक हमने शिक्षा, स्वास्थ्य पढ़ा। अब हम बेरोजगारी पढ़ेंगे और बेरोजगारी के कारण क्या समस्या पैदा होती इसे हम देखेंगे। सबसे पहले तो हम समझते हैं बेरोजगारी है क्या। बच्चों, बेरोजगारी उस स्थिति को कहते हैं जब प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने के इच्छुक व्यक्ति को काम नहीं मिलता, यानी कि जितनी न्यूनतम मजदूरी है समय उस पर वह काम करना चाहता है पर उसे काम नहीं मिल रहा है, तो उसे हम बेरोजगार कहेंगे। काम करने वाले लोगों में वे लोग शामिल किए जाते हैं जिनकी उम्र 16 वर्ष से उनसठ वर्ष के बीच में है। बुजुर्गों और बच्चों को हम बेरोजगार नहीं कह सकते। जो महिलाएं बाहर जाके काम करना नहीं चाहती उन्हें हम बेरोजगार नहीं कह सकते। भारत में ग्रामीण और शहरी क्षेत्र की बेरोजगारी में अंतर पाया जाता है। ग्रामीण क्षेत्र में ज्यादातर मौसमी और प्रच्छन्न बेरोजगारी देखने को मिलती है हमें, और शहरी क्षेत्र में शिक्षित बेरोजगारी। सबसे पहले हम मौसमी बेरोजगारी को देखते है जब लोग वर्ष के कुछ महीनों काम करते हैं और कुछ महीने खाली रहते हैं, और ज्यादातर ये कृषि क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है कि जब बुआई, कटाई, निराई का टाइम होता है, धान की बुआई करनी है, कटाई करनी है, कुछ भी, उस समय काम बहुत ज्यादा होता है, तो गांव में अधिकतर लोग काम में लगे होते हैं।
मौसमी बेरोजगारी तब होती।
बाकी के महीने जब काम नहीं है तो वह खाली रहते हैं। इसे कहते हैं मौसमी बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगारी, इसके अंतर्गत हमें लगता है लोग भाई काम कर रहे हैं, परंतु किसी काम में पांच लोगों की जरूरत है और वहां आठ लोग काम कर रहे हैं, और अगर तीन लोगों को हम उस काम से हटा भी देते हैं तो उत्पादन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि तीन लोग अतिरिक्त लगे हुए हैं। ऐसा अधिकतर हम देखते हैं परिवार में, परिवार के जो खेत होते हैं उसमें परिवार के सारे लोग काम कर रहे होते हैं क्योंकि उन्हें कहीं और काम नहीं मिल रहा होता। इसे प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं। हमारे देश में बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है और इसके कई सारे कारण हैं, जैसे कि जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या बढ़ रही है परंतु रोजगार नहीं बढ़ रहे हैं, शिक्षा का अभाव, शिक्षा की कमी होने के कारण लोग छोटे-मोटे कामों में लगे रहते हैं जिससे उनको पर्याप्त आय नहीं प्राप्त हो पाती। कुटीर और लघु उद्योगों का पतन हो गया है। अंग्रेजों के ही समय से हम देख रहे हैं कि कुटीर और लघु लघु उद्योग अधिकतर हमारे खत्म हो चुके हैं। लोगों को बाहर जाके काम की तलाश करनी पड़ती है। स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी भी है, स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो काम कैसे करेगा व्यक्ति। ऐसे कई सारे कारण हैं बेरोजगारी के। अब हम शहरी क्षेत्र में देखते हैं कि शिक्षित बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या आज के समय में बनी हुई है। आज के समय में रोजगार पाने के लिए शिक्षित होना आवश्यक है, किंतु जब पढ़े लिखे व्यक्ति को ही रोजगार नहीं मिल पाता तो उसे शिक्षित बेरोजगारी कहते हैं। हम देखते हैं शहर में मैट्रिक पास, स्नातक डिग्रीधारी कई युवक हैं जो आज भी बेरोजगार घूम रहे हैं, और ये बेरोजगारी, शिक्षित बेरोजगारी भारत के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके कई सारे कारण हैं।
जैसे शहरी बेरोजगारी का प्रमुख कारण रोजगार केंद्रित शिक्षा का अभाव है। हमारी जो शिक्षा है, किताबी शिक्षा पर हम जोर देते हैं, रोजगार जो केंद्रित शिक्षा है उसका आज भी अभाव है। जनसंख्या जिस तेजी से बढ़ रही है उतनी तेजी से रोजगार के अवसर नहीं बढ़ रहे हैं, ये भी एक समस्या है। आर्थिक उन्नति के लिए जरूरी तकनीकी कौशल की कमी है। पढ़ी पढ़े लिखे व्यक्ति छोटा मोटा काम करना तो पसंद नहीं करते। ज्यादातर पढ़े लिखे जो लोग हैं वे सरकारी नौकरी को वरीयता देते हैं और छोटा मोटा काम नहीं करते। दूसरा, जब मन इच्छुक युवाओं को मन इच्छुक रोजगार नहीं मिलता तो जो हमारे नौजवान हैं वो आज के समय में डिप्रेशन का शिकार होते जा रहे हैं और कई बार ये डिप्रेशन इतना बढ़ जाता है कि वो आत्महत्या तक कर लेते हैं, जिससे हमारी युवा शक्ति का नाश हो रहा है। तो बेरोजगारी से कई सारी ऐसी समस्याएं उत्पन्न हो रही है। अब ये शिक्षित बेरोजगारी जो है, इस समस्या को दूर करने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए और सरकार कर भी रही है। कौशल विकास पर जोर दिया जाना चाहिए, हमें तकनीकी शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। जैसे कि गांधी जी ने भी जोर दिया था कि हमें केवल किताबी शिक्षा नहीं, हमें ऐसी शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए जो आगे जाके हमारी जीविका जीविकोपार्जन का साधन बने। कुटीर और लघु उद्योगों पर उन्होंने जोर दिया, हस्तकला पर उन्होंने जोर दिया। जनसंख्या को नियंत्रण करना चाहिए, जो कि हमारी सरकार कर रही है। कई सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए। रोजगार कार्यालय खोले गए हैं जिनके माध्यम से युवाओं को रोजगार सुविधा प्रदान की जा रही है। क्योंकि बच्चों, बेरोजगारी से हमारी जो जनशक्ति है, उस संसाधन की जो जनसंख्या मानव एक संसाधन है, उसकी बर्बादी होती है। जो लोग अर्थव्यवस्था के लिए संपत्ति होती है, बेरोजगारी के कारण वह बोझ बन जाते हैं और युवाओं में निराशा, हताशा की भावना पैदा हो जाती है और इससे समाज के जीवन की गुणवत्ता पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है। इसीलिए बेरोजगारी दूर करना प्रत्येक सरकार का प्रमुख उद्देश्य होता है और हमारी पंचवर्षीय योजनाओं में भी ये उद्देश्य रखा जाता रहा है निरंतर। तो वर्तमान में सरकार इस बात पर अधिक बल दे रही है कि देश के सभी युवा आत्मनिर्भर बने, वे केवल सरकारी सेवाओं पर ही आश्रित न रहे, बल्कि तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा ग्रहण करके अपना रोजगार खोले। और इसी इस हेतु सरकार ने बहुत सारे प्रयास किए, जैसे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना, तकनीकी शिक्षा के लिए कई सारे आईटीआई खोले गए हैं। तो सरकार द्वारा निरंतर बेरोजगारी दूर करने के लिए प्रयास किया जा रहा है। तो बच्चों, इस तरह से पाठ पूरा हुआ। आपने इस पाठ में देखा शिक्षा और स्वास्थ्य किस प्रकार लोगों को अर्थव्यवस्था के लिए परिसंपत्ति बनाते हैं। तीनों क्षेत्रकों में होने वाली गतिविधियां आपने इस पाठ में पढ़ी और बेरोजगारी की समस्या, उसे दूर करने के उपाय हमने पढ़े। अब ये पाठ यहीं पर पूरा हुआ। जल्द ही अगले वीडियो के साथ आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए गुड बाय।